हिंद मेरे दोस्तों, आज हम prashnavali 1.3 NCERT book tenth class का प्रश्न क्रमांक है तीन का भाग नंबर टू आज हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। यदि आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और अधिक से अधिक अपने मित्रों के पास इस वीडियो को शेयर करेंगे। देखिए क्या है, siddh kijiye ki सेवन रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है, अब इस प्रश्न को कैसे सिद्ध करना है, तो यहाँ देख रहे हैं अपरिमेय संख्या है, इसका ठीक अपोजिट हमको क्या कर लेना पड़ेगा, तो मान लेना पड़ेगा। ठीक है, तो कैसे मानेंगे, लिखेंगे माना कि सात रूट पाँच एक परिमेय क्या है, एक परिमेय संख्या है। ठीक है, यहाँ हम मान लिए, क्योंकि अपरिमेय संख्या हमको सिद्ध करना है तो यहाँ पर परिमेय संख्या मान करके पहले सिद्ध करेंगे। ठीक है, माना कि सेवन रूट फाइव एक परिमेय संख्या है। अब हम इसके बाद क्या करेंगे, सात रूट पाँच बराबर पी बटे क्यू इसको ले लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पी बटे क्यू हो सकता है क्या, तो आप यहाँ समझेंगे कि पी बटे क्यू क्या होता है। लिखेंगे जहाँ पी और क्यू एक सह अभाज्य सह अभाज्य सह अभाज्य पूर्णांक है। ठीक है, इसको हम यहाँ पर क्या कर लिए, तो जहां P और Q एक सह अभाज्य पूर्णांक है, जो कि क्या होता है Q is equal to not zero. तो ये होता क्या है, तो अब हम जान लेंगे कि जिसका एच सी एफ क्या होना चाहिए, एक होना चाहिए। मतलब P और Q का यहाँ एच सी एफ निकालेंगे तो क्या होगा, एक के बराबर हो जाएगा। ठीक है, जब एक के बराबर हो जाएगा तो हम समझ लेंगे कि यह एक क्या है, सह अभाज्य पूर्णांक भी है और प्लस में यह एक परिमेय संख्या भी है। ठीक है, अब इसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर, अब एक बार और इसको लिख लेते हैं। ठीक है, अब लिखेंगे एक बार और सेवन रूट फाइव बराबर पी बटे क्यू, ऐसे लिख लिए। अब हमको क्या करना है यहाँ पर कि ये जो आप देख रहे हैं रूट का अंक, रूट का अंक को हम इधर बराबर के बाएं साइड ही रखते हैं। ठीक है, अब बराबर P बटे यहाँ क्या लिखते हैं, Q। अब यहाँ देख रहे हैं कि ये जो है रूट के साथ जो सेवन है ये गुना में है। ठीक है, अगर बराबर के दाएं साइड इसको लेके चलेंगे तो ये जो गुना में है वो क्या में आ जाएगा, तो यहाँ ये भाग में आ जाएगा। ठीक है, अब ये बट्टा में हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, यह एक क्या है, अपरिमेय संख्या है और ये क्या है, एक परिमेय संख्या है। तो आप ये बताइए कि अपरिमेय संख्या परिमेय कभी एक दूसरे के ये बराबर हो सकता है, तो कभी बराबर नहीं हो सकता है। तो हम लिखेंगे क्या, चूंकि P और Q एक पूर्णांक, एक पूर्णांक है, ठीक है। अतः रूट पाँच एक अपरि अपरिमेय है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग क्या लिखें कि चूंकि p और q एक पूर्णांक है, अतः रूट पाँच एक क्या है, अपरिमेय संख्या है। तो हम जानते हम जानते हैं कि p बट्टे सेवन क्यू एक परिमेय एक परिमेय संख्या है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग क्या जान गए कि हम जानते हैं कि p बटे सेवन क्यू एक परिमेय संख्या है। कैसे? तो यहाँ लिखेंगे चूंकि अपरिमेय चूंकि अपरिमेय संख्या अपरिमेय संख्या बराबर परिमेय संख्या परिमेय संख्या असंभव असंभव है, ठीक है, क्योंकि यह एक दूसरे के कभी बराबर हो ही नहीं सकता है, ये असंभव है। तो लिखेंगे क्या, इसीलिए सेवन रूट फाइव एक अपरिमेय अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग को वीडियो यदि समझ में आ गया होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और अधिक से अधिक अपने मित्रों के पास शेयर कर लेंगे। धन्यवाद।